प्रोटीन का बता देते हैं रफ एंडो प्लाज्मिक रेटिकुलम इसको उन सौर्ट में र, इ, आर बोलते हैं यह सिंथेसाइज करता है तो लिख देते हैं सिंथेसाइज इस प्रोटीन कंस्ट्यूटिटिंग सेल मेंबरेन तो यह आपने प्रोटीन के लिए सिंथेसिस के लिए बता दिया अब देखते हैं कि कहां पर लिपेट्स होते हैं तो उसको समय लेते हैं इस्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको हम सौर्ट में एस ए आर बोलते हैं यह जो सिंथेसाइज होता है वो लिपेट्स को करता है सिंथेसाइज लिपेट्स कॉंस्टिट्यूटिंग सेल मेंबरेन